मनोज कुमार की एक पुरानी फ़िल्म है रोटी, कपड़ा और मकान। अगर इस फ़िल्म का रीमेक बने तो उसका नाम होगा रोटी, कपड़ा, मकान और मोबाइल फ़ोन। वो फ़ोन जिसके बगैर आजकल काम चलना मुश्किल है। मोबाइल फ़ोन हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट हो गया है, इसका अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि एक एवरेज इंडियन साल में कुल 1800 घंटे फ़ोन पर बिताता है। यानी साल के पिचहत्तर दिन हम फ़ोन में डूबे रहते हैं। ऐसा कहना है साइबर मीडिया रिसर्च की एक रिपोर्ट का, जिसके मुताबिक फ़ोन के लगातार बढ़ते इस्तेमाल से हमारी शारीरिक और मानसिक हालत पर काफ़ी असर पड़ता है। इस रिसर्च में तकरीबन आधे से ज़्यादा लोगों ने माना कि उन्हें मोबाइल की इतनी बुरी लत पड़ी है कि वे इसके बिना नहीं रह सकते। सर्वे में हिस्सा लेने वाले हर पाँच में से चार ने माना कि मोबाइल वो आखिरी चीज़ है जिसे वो बिस्तर में जाने से पहले देखते हैं और सुबह उठकर भी सबसे पहले चेक करते हैं। Zee Business की एक रिपोर्ट के मुताबिक सर्वे में इकतालीस फ़ीसदी लोगों ने कहा कि हाई स्कूल पास करने से पहले ही उनके पास स्मार्टफ़ोन था। रिसर्च में कुछ और बातें भी ध्यान देने लायक हैं, जैसे हर तीन में से एक व्यक्ति ने कहा कि वो सामने बैठे रिश्तेदार या दोस्त के साथ पाँच मिनट की बातचीत में फ़ोन चेक किए बिना नहीं रह पाता। मोबाइल फ़ोन की इस लत का असर लोगों की सोशल लाइफ पर भी पड़ा है। लोगों से आमने सामने मिलने के बजाय लोग social media पर सोशल रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक लोगों की इस आदत के चलते हुए अपने परिवार और दोस्तों से तीस परसेंट कम मिलते हैं। मोबाइल के इस लगातार बढ़ते इस्तेमाल की वजह से अलग अलग तरह की शारीरिक और मानसिक परेशानियों का सामना लोगों को करना पड़ रहा है। मसलन आँखों पर असर पड़ता है, नज़र कमज़ोर हो रही है, सिर दर्द, नींद न आने की बीमारी। इसके अलावा अलग अलग रिपोर्ट्स कहती हैं कि स्मार्टफ़ोन अकेलेपन को बढ़ावा देता है, जो डिप्रेशन और एंजाइटी जैसी बीमारियों में इजाफा करता है। इस पूरी रिपोर्ट में सबसे दिलचस्प बात यह निकल कर आई कि मोबाइल फ़ोन यूज़र्स जानते हैं कि उन्हें फ़ोन की लत पड़ रही है, लेकिन इसके बावजूद वे इससे दूर नहीं हो पा रहे हैं। जानकारों का मानना है कि इस आदत से छुटकारा पाने के लिए ज़रूरी है विल पावर का होना, ताकि आप फ़ोन का इस्तेमाल करने के लिए एक डिसिप्लिन मेंटेन कर सकें।